नमस्कार दोस्तों, infovatika में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं RO ARO की वैकेंसीज़ के बारे में। Allahabad High Court ने RO ARO की वैकेंसीज़ को रिलीज़ किया है, सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि उसकी एप्लीकेशन फ़ी क्या है, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ कितनी है, रिजर्वेशन किस किस में कितना परसेंट है, उसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होगी RO ARO की, उसकी एज लिमिट के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में और कैसे इस फॉर्म को फिल करना है, इन सब के बारे में इस वीडियो में आज हम बात करेंगे। सो, इससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि आगे की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। आप मुझसे सोशल मीडिया पे जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं और वीडियोस की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। So let's start the video. जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो 17 अगस्त 2021 से स्टार्ट हो गए हैं फॉर्म फिल करना। जो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो है 16 सितंबर 2021 और जो फ़ी की लास्ट डेट है वो है 17 सितंबर 2021। तो 17 अगस्त से ये फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, लास्ट डेट है 16/9 और फ़ी की लास्ट डेट है 17/9। ठीक है, तो अभी बहुत टाइम है, आप इस फॉर्म को आराम से फिल कर सकते हैं। एग्ज़ाम की डेट अभी आई नहीं है, आपको बता नोटिफाई हो जाएगी और एग्ज़ाम से पहले आपका एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा। तो इसकी फॉर्म की फ़ी है वो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 800 है, एससी एसटी के लिए 600 है और दिव्यांग लोगों के लिए भी 600 है। ठीक है, जो भी पेमेंट का मोड होगा वो debit card, credit card, net banking के थ्रू होगा। नेक्स्ट बात आती है नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की। तो रिव्यू ऑफिसर समीक्षा अधिकारी की वैकेंसीज़ हैं टोटल 46 और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर सहायक समीक्षा अधिकारी की वैकेंसीज़ हैं 350, 350, राइट। इसमें रिजर्वेशन क्या क्या है, जो टोटल पोस्ट हैं वो रिव्यू ऑफिसर की 46 हैं और असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की 350 हैं। इसमें एससी के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए 21% रिजर्वेशन है और RO की 9 वैकेंसी हैं एंड असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की 73 हैं। ठीक है, एसटी के लिए 2% है, एसटी के लिए रिव्यू ऑफिसर में कोई वैकेंसी नहीं है, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर में 7 वैकेंसीज़ हैं। अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 27% रिजर्वेशन है, इसमें RO में 12 हैं, जो पोस्ट हैं वो 12 हैं और जो असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर ARO में 94 पोस्ट हैं। ठीक है, अनरिजर्व के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है। RO की 25 पोस्ट हैं और ARO की 176 पोस्ट हैं, राइट। तब ये टोटल जाके 46 और 350 350 हैं।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशंस की, कि हमारे पास इस फॉर्म को फिल करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो रिव्यू ऑफिसर के लिए bachelor degree of a university establish by by law in India, आपके पास किसी में भी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, किसी भी साइट में, आर्ट, कॉमर्स, साइंस, किसी भी फील्ड में आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, या फिर उसकी इक्विवेलेंट कोई डिग्री होनी चाहिए जो बैचलर डिग्री की इक्विवेलेंट हो, राइट। ओके, फर्स्ट तो ये हो गया कि आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। सेकंड है कि डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में, अगर ये नहीं है, या फिर ओ लेवल सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, या फिर ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इन तीनों में से कोई एक चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। या तो डिग्री या डिप्लोमा हो कंप्यूटर साइंस में, या ओ लेवल हो, या ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट हो, राइट। थर्ड क्वालिफिकेशन क्या है कि minimum 25 words per minute in English typing on computer, आपको 25 words per minute English typing आनी चाहिए कंप्यूटर पे। तो ये तीन क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई हैं रिव्यू ऑफिसर के लिए। असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर के लिए, एआरओ के लिए भी यही सेम है, बैचलर डिग्री होनी चाहिए, डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस में, या फिर ओ लेवल या ट्रिपल सी, इन तीनों में से कुछ एक होना चाहिए, और minimum 25 words per minute English typing आनी चाहिए। तो दोनों के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो सेम है। ओके, नेक्स्ट बात आती है कि एज क्या होनी चाहिए हमारी। तो मिनिमम 21 ईयर, जो एज एज है वो एक सात दो हज़ार इक्कीस के according 21 year minimum and maximum 35 years. Okay, जो एज में रिलैक्सेशन मिला है वो किस किस को मिलेगा? पाँच साल का मिलेगा एससी, एसटी और ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस को, और फ्रीडम फाइटर्स को, जो यूपी के फ्रीडम फाइटर हैं उनके लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा एज में। नेक्स्ट मिलेगा पाँच साल का उनको जो स्पोर्ट्स पर्सन है यूपी के, उनको पाँच साल का मिलेगा। तीन साल का उनको मिलेगा जो एक्स सर्विस मैन है उत्तर प्रदेश के, यूपी के, ठीक है। और फिफ्टीन इयर्स का उनको रिलैक्सेशन मिलेगा जो फिजिकली हैंडीकैप हैं यूपी के, जो यूपी से बिलोंग करते हैं, physically handicap category of the state of Uttar Pradesh, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है इसका। तो जो इसका एग्ज़ाम होगा वो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है।
इसको अप्लाई कैसे करना है फॉर्म को, तो सिंपली ये वेबसाइट्स दी हुई हैं recruitment dot N T A dot N I C dot in, या तो इस पर जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, या Allahabad high court dot in इस वेबसाइट पर जाके आप फॉर्म सिंपली फिल कर सकते हैं। ठीक है, फॉर्म ऑनलाइन मोड ही है, फॉर्म को ऑनलाइन ही आपको फिल करके सबमिट करना है और किसी मोड से ये फॉर्म फिल नहीं होगा। ठीक है, ये एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ओके, सो ये हमने बात की कि कैसे इस फॉर्म को फिल करना है, इसकी एज क्या होनी चाहिए, फॉर्म को फिल करने के लिए क्या हमारे पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। ठीक है, तो इसको आराम से आप फॉर्म को फिल करिए, अभी बहुत टाइम है। So thank you, thank you for watching, have a great day.